हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? तो पिछले वीडियो के अंदर हम प्लांट हार्मोन्स को कंप्लीट डिस्कशन कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कशन करेंगे, तो आज हम डिस्कशन करेंगे कि Endocrine system क्या है, हार्मोन्स क्या होते हैं, हार्मोन्स की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। और पहली जो ग्लैंड है आपकी pituitary gland, pituitary gland और हाइपोथैलेमस को तो वैसे हम पढ़ चुके हैं ब्रेन में, पर थोड़ा इसके बारे में भी आपको दोबारा यहाँ पे रिपीट करूंगा कुछ, क्योंकि हाइपोथैलेमस को जब हम पढ़ेंगे तभी आपको पिट्यूटरी है वो अच्छे से समझ आएगी। बाकी जो ग्लैंड्स है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा अगर सारी ग्लैंड्स को आज ही आज के वीडियो के अंदर ही डिस्कशन करने बैठ गए। देखिए जो आपकी pituitary gland है उसके बारे में आपको बहुत सारा पढ़ना है, थायराइड ग्लैंड है उसके बारे में भी थोड़ा ज़्यादा पढ़ना है। बाकी जो ग्लैंड्स हैं उन सभी के अंदर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जो pituitary gland है, थायराइड ग्लैंड है, उसमें ही ज़्यादा टाइम आपको लगेगा पढ़ने के अंदर। सबसे पहले Endocrine system है वो क्या है। ये जितनी सारी ग्लैंड्स आप देख पा रहे हैं, ये सारी ग्लैंड्स, इन सभी को मिला करके और ये जो हार्मोन्स सिक्रेट करती हैं उन हार्मोन्स को भी साथ में मिला करके कहा जाता है Endocrine system. मतलब जितनी सारी ग्लैंड्स आपके सामने नजर आ रही हैं, उन सारी ग्लैंड्स ने जितने हार्मोन्स को सिक्रेट किया, इन सबको मिलाकर के कहा जाता है Endocrine system. अब जो हार्मोन सिक्रेट करने के लिए ग्लैंड्स हैं उनको भी टू टाइप्स में डिवाइड कर लेते हैं। एक होता है आपके पास एक्सोक्राइन और एक होता है एंडोक्राइन। मैं Endocrine system की बात कर रहा हूं, बार बार मैंने कहा है Endocrine system. तो दो तरह की ग्लैंड्स आपके पास मिलेंगी, कुछ तो एंडोक्राइन होती हैं तो कुछ एक्सोक्राइन होती हैं। एंडोक्राइन कौन सी होती है? जो अपने सिक्रेशन को डायरेक्टली ब्लड में सिक्रेट करती है। ये ब्लड फ्लो हो रहा है, इस ब्लड के अंदर ही डायरेक्ट सिक्रेट कर दो, अलग से कोई पाइप लगाने की जरूरत नहीं है। इनको कहा जाता है एंडोक्राइन ग्लैंड्स, जो अपने सिक्रेशंस यानी अपने हार्मोन्स उनको डायरेक्टली हमारे ब्लड में ही सिक्रेट कर देती हैं, उनको कहा जाता है एंडोक्राइन ग्लैंड्स। एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। अच्छा, एंडोक्राइन का एग्जाम्पल कौन हो सकता है? ये देखिए एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल भरे पड़े हैं। ये आपकी thyroid, parathyroid gland, thyroid gland, pineal gland, pituitary gland, सारी की सारी एंडोक्राइन है, ठीक है। एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन ग्लैंड कौन सी होती है? जो अपने हार्मोन्स को, अपने सिक्रेशंस को डायरेक्टली ब्लड में सिक्रेट नहीं करती। उनके पास डक्ट होता है, उनके पास एक पाइप होता है। डक्ट किसको कहते हैं? एक पाइप को। उस पाइप में सिक्रेट करती हैं और उस पाइप से होते हुए फिर वो जाता है किसी टारगेट साइट तक, जहां पे यानी उस हार्मोन को इफेक्ट करना है वहां तक। जैसे कि आपकी स्लेवरी ग्लैंड है, इस इनको डक्ट वाली ग्लैंड कहा जा सकता है, इनको एक्सोक्राइन ग्लैंड कहा जा सकता है। तो ठीक, यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे एक यहाँ पे लोअर जाके नीचे होती है और दो यहाँ पे देखिए चिक्स के पास। जो आपकी स्लेवरी ग्लैंड है उसकी उसकी आपके माउथ में तीन ओपनिंग्स होती है और बहुत सारा सलाइवा आपके माउथ में सिक्रेट कर देती है। ये होता है, ये होती है बेसिकली क्या, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। और अगर एक और एग्जांपल आप लेना चाहें तो स्वेट ग्लैंड्स, पसीना जो आपकी बॉडी से बाहर निकलता है, आपकी स्किन से बहुत सारा स्वेट पसीना बाहर निकलता है, ये कौन सी ग्लैंड होती है? स्वेट ग्लैंड्स एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होती है। सारे नोट्स यहाँ पे साइड में आपको मिलते रहेंगे, यहाँ से देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। ये सारा जो कुछ बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, Endocrine system इंपॉर्टेंट बताया, एंडोक्राइन ग्लैंड्स कौन सी होती हैं, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कौन सी होती है। कुछ ग्लैंड ऐसी होती हैं जो कि एंडोक्राइन भी होती हैं, एक्सोक्राइन भी होती है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट लगा लेना इस पॉइंट को। तो एक्सोक्राइन भी है, एंडोक्राइन भी। देखिए कौन सी ग्लैंड है, यहाँ पे मैं दिखाता हूं आपको पेनक्रियाज। देखिए यहां से चलते हैं चलते हैं चलते हैं, ये वाली ग्लैंड देख रहे हैं, ये ब्लू ब्लू देखिए आपको ऐसी ग्लैंड ये नजर आ रही होगी, ये वाली ग्लैंड, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं एंडोक्राइन भी और एक्सोक्राइन भी। जो पेनक्रियाज है आपको पता है पेनक्रिएटिक जूस भी सीक्रेट करती है, करती है। आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में याद होगा, हमने पढ़ा था, पेनक्रियाज पेनक्रिएटिक जूस को स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रेट करती है। दूसरा साथ में ये इंसुलिन हार्मोन को भी सिक्रेट करती है, इसलिए पेनक्रियाज है उसको एंडोक्राइन भी कहा जाता है, एक्सोक्राइन भी कहा जाता है। दोनों ही तरह की ग्लैंड, इस ये जो ब्लू कलर देख पा रहे हैं ना, ये इसको दोनों तरह की ग्लैंड से वो बोला जाता है। समझ गए बात? तो मैंने एंडोक्राइन बताया, एक्सोक्राइन बताया, पेनक्रियाज के लिए इंपॉर्टेंट बात बताई, एंडोक्राइन भी है, एक्सोक्राइन भी है। इतनी बात आपको समझ आ गई होगी। थोड़ा सा और आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये जो ग्लैंड जिसे सिक्रेट कर रही है वो कौन है? हार्मोन्स हैं, हार्मोन्स हैं। बेसिकली इन ये जितनी एंडोक्राइन ग्लैंड आप देख पा रहे हैं, इन सभी के जो सिक्रेशंस हैं उनको हार्मोन कहा जाता है, ठीक है। बहुत सोचते आए होंगे आज तक सेवंथ में एट्थ में जब सर पढ़ाते थे कि हार्मोन, अब समझ लो सुन लो हार्मोन्स क्या होते हैं। ये जो ग्लैंड, भाई पिट्यूटरी ने कुछ सिक्रेट किया, ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन, उसके आगे हार्मोन लग गया, ठीक है। थायराइड ने कुछ सिक्रेट किया, थायरोक्सिन हार्मोन, ठीक है। थाइमस ने कुछ सिक्रेट किया, एड्रिनल ने कुछ सिक्रेट किया, एड्लिन, ठीक है। और ओवेरी ने कुछ सिक्रेट किया, बेसिकली टेस्टिस ने कुछ सिक्रेट किया, पेनक्रियाज ने कुछ सिक्रेट किया। ये जितनी सारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, इनको क्या कहा जाता है? इन सभी को हार्मोन कहा जाता है। इन सभी के जो सिक्रेशंस होते हैं उनको हम हार्मोन कहते हैं। हार्मोन्स, हार्मोन्स जैसा चाहे आप बोल सकते हैं। आपके ब्लड में ये डायरेक्ट सिक्रेट कर रही हैं जो एंडोक्राइन है वो तो। अच्छा, ये जो हार्मोन्स हैं इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को भी हमें पढ़ना जरूरी है कि भाई हार्मोन है क्या, क्या चीज है। तो सबसे पहले देखिए हार्मोन को किसने सिक्रेट किया? एंडोक्राइन ग्लैंड्स ने सिक्रेट किया। कब सिक्रेट किया? जब जरूरत पड़ी। ऐसे नहीं कि भैया पूरे दिन लगी पड़ी है एड्रेनल ग्लैंड एड्रेनलिन हार्मोन को सिक्रेट करे जा रही है, करे जा रही है, करे जा रही है, ऐसा नहीं होता है। किसी हार्मोन की जब जरूरत पड़ती है तब उस हार्मोन को सिक्रेट किया जाता है। मान लो हमें जरूरत थी ग्रोथ हार्मोन की, तो pituitary gland ने क्या किया, ग्रोथ हार्मोन को, देखिए ये pituitary gland है, इसने ग्रोथ हार्मोन को सिक्रेट कर दिया, ठीक है।
ये दूसरा पॉइंट हो गया। ये क्या हो गया बेसिकली, ये हम पढ़ रहे हैं हार्मोन्स की कैरेक्टरिस्टिक्स। भाई हार्मोन्स को कौन सिक्रेट करता है? एंडोक्राइन ग्लैंड सिक्रेट करती है। कब करती है? जब उनकी जरूरत पड़ती है। कहां सिक्रेट करती है? ब्लड स्ट्रीम के अंदर। कहां सिक्रेट करती है? कैरेक्टरिस्टिक है ना भैया, where are the hormones are secreted? In the blood stream. Blood के अंदर हार्मोन्स को सिक्रेट किया जाता है। और ये जो हार्मोन्स होते हैं इनके मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, बहुत छोटे। इनका जो मास है, इनका जो वेट है वो बहुत कम होता है, जिसकी वजह से अगर आप इनको ब्लड के अंदर नोटिस करना चाहेंगे ना, भाई ब्लड को लेंगे, देखते हैं लेंस लगा के हार्मोन कहाँ है ब्लड में। सर ने बताया था हार्मोन ब्लड में होता है, तो ऐसे देखेंगे ना तो आपको आरबीसी नजर आएंगी, डब्ल्यूबीसी नजर आ जाएंगी। ब्लड में पता है चार कंपोनेंट्स, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा, प्लेटलेट्स सब नजर आएगा, पर हार्मोन्स नजर नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि हार्मोन्स बहुत छोटे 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 पार्टिकल्स होते हैं, इनका मास बहुत कम होता है, इनका वेट बहुत कम होता है। वैसे फिजिक्स में चलेंगे तो मास और वेट अलग अलग चीजें हैं, पर यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ इसलिए मैं मास और वेट दोनों को एक ही जगह पे बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये इनका बहुत कम होता है, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, तो ऐसे देखने पे नजर आएंगे नहीं, और बहुत कम क्वांटिटी के अंदर सिक्रेट किए जाते हैं। ऐसा नहीं एक ग्लैंड लिया, भाई एक ग्लैंड है pituitary gland, बाल्टी भर के ग्रोथ हार्मोन को सिक्रेट कर दिया, ये, ये लो भाई ब्लड में बहा दिया एक बाल्टी हार्मोन, ले जाओ। छोटा, बहुत थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा हार्मोन सिक्रेट होता है, और उस थोड़े से हार्मोन से बहुत बड़ी बड़ी चीजें, एक्चुअल में जो बड़ा बड़ा काम करती है ना वो सारी चीजें छोटी ही होती है, ठीक है। एक पहले सिम कार्ड आता था, पता नहीं आपने सुना है कि नहीं, हच का सिम कार्ड होता था, जिसको बोलते थे हच का छोटा रिचार्ज, ठीक है ना। अब तो आजकल ये जियो वगैरह आ गया है तो आजकल के बच्चों को पता नहीं, पर जब बेसिकली हम पढ़ा करते थे तो ये वर्डिंग बहुत यूज होती थी कि हच का छोटा रिचार्ज, मतलब एक वो रिचार्ज होता था, रिचार्ज छोटा होता था दस पांच रुपए का, पर उसमें उस टाइम पे बहुत सारी मिनट्स वगैरह कॉल करने के लिए मिल, मिला करती थी। तो ऐसे समझ लेते हैं कि भाई छोटा सा तो रिचार्ज है, लेकिन इसमें जो सामान मिल रहा है वो बहुत बड़ा मिल रहा है। ठीक वैसे ही ये जो आपके पास ग्लैंड्स हैं ये थोड़े से हार्मोन को, बहुत कम अमाउंट के हार्मोन को सिक्रेट करती है, और वो थोड़े से अमाउंट का हार्मोन पूरी बॉडी के अंदर जाकर के बहुत बड़ा इंपैक्ट दिखाता है। ठीक, ग्रोथ हार्मोन को थोड़ा सा सिक्रेट किया पिट्यूटरी ने, बहुत अच्छे से ग्रोथ आपकी बॉडी की हुई। कई कई बार तो इतनी ग्रोथ हो जाती है, बहुत लंबा हो जाता है। वैसे पिट्यूटरी को तो हम पढ़ने ही वाले हैं अभी थोड़ी देर में, ठीक है। एक यहाँ पे एक और चीज है कि जो हार्मोन्स हैं वो कभी आपकी बॉडी में स्टोर नहीं हो सकते, ठीक है। जैसे मान लो किसी भी ग्लैंड ने किसी हार्मोन को सिक्रेट किया, वो अपनी टारगेट साइट पे गया, भाई हार्मोन कैसे काम करेगा, एक तो होगी जहां से ये रिलीज होगा, रिलीज, रिलीजिंग साइट होगी, जैसे किसी भी ग्लैंड ने सिक्रेट किया होगा तो वो उसकी रिलीज साइट होगी, रिलीज करेगा पहले, ठीक है। उसके बाद वो ब्लड स्ट्रीम से होता होता जाएगा, भाई ब्लड है ना, कहां सिक्रेट किया किसी ग्लैंड ने, ब्लड में सिक्रेट किया। अब ये ब्लड स्ट्रीम से होता होता गया और कहां गया, जहां पे इसकी जरूरत है, ठीक है, जहां पे इसकी जरूरत है, ठीक है। तो वो हार्मोन जिस टारगेट साइट पे गया वहां पे उसने काम किया, जब उसकी जरूरत नहीं है तो हार्मोन अपने आप डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
है ना कमाल की बात। ये जो हार्मोन्स हैं ये कभी भी स्टोर होके नहीं रहते ब्लड में, ठीक है। किसी ग्लैंड ने जितना हार्मोन सिक्रेट किया, गया टारगेट साइट पे, उसने अपना काम किया, जितना यूज हुआ ठीक है, बाकी अपने आप खत्म हो गया, ठीक। तो कभी भी स्टोर नहीं हो सकते बॉडी। एक हार्मोन आपकी बॉडी में स्टोर हो सकता है जिसको थायराइड ग्लैंड सिक्रेट करती है, जिसको कहा जाता है थायरोक्सिन हार्मोन। आपको पता है ना, गले की जो स्वेलिंग है वो धीरे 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 बढ़ जाती है, गोइटर डिजीज बोलते हैं। थायराइड ग्लैंड कौन सा हार्मोन सिक्रेट करती है? थायरोक्सिन हार्मोन। गले के अंदर इकट्ठा हो सकता है और इकट्ठा होता जाता है, होता जाता है, गले की साइज बढ़ती जाती है, डिजीज को कह देते हैं गोइटर, ठीक है। वैसे जब थायराइड ग्लैंड जब बताएंगे तो डिटेल में इसको स्टडी करेंगे, चिंता मत करो। ये जितनी सारी बातें मैंने अभी आपको बताई ये हार्मोन्स की प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज यहां पे आपको मिल गई होंगी। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं, तो देखिए बात करेंगे अब ग्लैंड्स की। तो सबसे पहला मैंने बताया आज के वीडियो में हम pituitary gland को डिस्कशन करेंगे पूरी तरह से। pituitary gland भी बहुत छोटी नहीं है, बहुत सारे हार्मोन को सिक्रेट करती है। आपने अभी तक एक ग्रोथ, ग्रोथ हार्मोन ही सुना होगा, भाई पिट्यूटरी है वो केवल ग्रोथ हार्मोन को सिक्रेट करती है, पर ये और भी बहुत सारे हार्मोन्स को सिक्रेट करती है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं थोड़ी हाइपोथैलेमस के बारे में। तो ये जो हाइपोथैलेमस है ये कहाँ प्रेजेंट है? देखिए ये वाला पार्ट देख रहे हैं, ये वाला जो पार्ट आपको नजर आ रहा होगा, मैंने आपको ब्रेन जब पढ़ाया तो मैंने आपको बताया था कि ये वाला पार्ट है, इसको हम सेरेब्रम कहते हैं, ये फोर ब्रेन का पार्ट है। और इस सेरेब्रम के नीचे वाले हिस्से में भाई अगर ये आपका मान लेते हैं ये आपका क्या है, सेरेब्रम है, तो इसका जो नीचे वाला हिस्सा, इसका जो फ्लोर है, ठीक है, इसका जो फ्लोर है इसको बोलते हैं हाइपोथैलेमस। क्या बोलते हैं? हाइपोथैलेमस। तो सेरेब्रम का, इस फोर ब्रेन का जो नीचे वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा है, इसको क्या बोल रहे हो आप? इसको बोल रहे हो हाइपोथैलेमस, ठीक है। ब्रेन का पार्ट हम पढ़ चुके हैं हाइपोथैलेमस के बारे में। इसको अच्छे से समझ लेना, इसको याद रखना, इसको मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, समझ रहे हैं, मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड। अच्छा, मास्टर ग्लैंड कौन है? मास्टर ग्लैंड ये है pituitary gland, इसको कहते हैं मास्टर ग्लैंड। ये जो ग्लैंड है ना pituitary gland, इसको कहा जाता है मास्टर। लिख देता हूं यहां पे मास्टर, ये क्या है? मास्टर ग्लैंड है, ठीक है, ये मास्टर ग्लैंड है, pituitary gland, याद रखना। मास्टर ग्लैंड का भी मास्टर कौन है? ये है हाइपोथैलेमस। यहां पे लिख देता हूं मास्टर, मास्टर ऑफ मास्टर, ठीक है, मास्टर ऑफ मास्टर। तो मास्टर ऑफ मास्टर कहा जाता है इसको, ठीक है। क्यों? क्योंकि pituitary gland तो सारी ग्लैंड्स, जितनी भी एंडोक्राइन ग्लैंड्स है ना, सारी जिन जिन हार्मोन को सिक्रेट करती हैं उनको pituitary gland कंट्रोल करती है। और pituitary gland क्या सिक्रेट करेगी, किसको कंट्रोल करेगी, इसको हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है, समझ रहे हैं। हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी को कंट्रोल करेगा और पिट्यूटरी बाकी सारी ग्लैंड्स को कंट्रोल करेगी। तो हो गया ना, ये मास्टर ग्लैंड हो गई। फिर मास्टर का एक और मास्टर ग्लैंड हो गया, कौन है? हाइपोथैलेमस, ठीक है।
अब देखिए ये जो pituitary gland है ये यहाँ पे ये प्रेजेंट है और ठीक इसके ऊपर की तरफ हाइपोथैलेमस होता है। तो आप ऐसा कह सकते हैं कि इस हाइपोथैलेमस से ये pituitary gland जुड़ी होती है, ठीक है, तभी तो कंट्रोल कर पाएगा ना भाई। जो चीज आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, जो जुड़ी नहीं है आपसे, उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ठीक वैसे ही pituitary gland को हाइपोथैलेमस कंट्रोल कर सकता है, तो ये दोनों आपस में जुड़े हुए होते हैं। अच्छा, अब यहां पे जो हाइपोथैलेमस है वो दो तरह के हार्मोन्स को सिक्रेट करता है, releasing and inhibiting hormone. Releasing hormone कौन से होंगे? जो रिलीज करने के लिए होंगे, जो पिट्यूटरी को ऑर्डर देंगे कि भैया रिलीज करो। एक होते हैं इनहिबिटिंग हार्मोन, ये कौन से होंगे? जो पिट्यूटरी को बोलेंगे रोक दो, मत रिलीज करो। भाई जैसे मैंने बताया pituitary gland है वो क्या है? मास्टर ग्लैंड है। अब आपको पता है थायराइड हार्मोन को, मान लो थायरोक्सिन हार्मोन को सिक्रेट करना है, कब सिक्रेट करेगी? जब पिट्यूटरी से ऑर्डर मिलेगा। भाई थायराइड हार, थायराइड ग्लैंड है ना, ये थायराइड ग्लैंड, इसको थायरोक्सिन हार्मोन सिक्रेट करना है बॉडी में। ऑर्डर चाहिए ना, किससे चाहिए? इससे चाहिए, pituitary gland से। pituitary gland ने ऑर्डर दिया, लेकिन pituitary gland को भी तो किसी से ऑर्डर चाहिए, किससे चाहिए? हाइपोथैलेमस से चाहिए, क्योंकि वो इसका भी मास्टर है, ठीक है। तो भाई ये पिट्यूटरी इसकी मास्टर है, तो ये इसका भी मास्टर है, समझ गए ना बात। तो ये पहले हाइपोथैलेमस इसको क्या करेगा? रिलीजिंग, रिलीजिंग हार्मोन सीक्रेट करेगा पिट्यूटरी के लिए कि भाई जाओ थायरोक्सिन को रिलीज कर दो। लेकिन एक, एक बार ऐसा अमाउंट में हो जाएगा कि थायरोक्सिन की अमाउंट बहुत ज्यादा हो जाएगी बॉडी के अंदर, तब इसको रोकना पड़ेगा कि नहीं रोकना पड़ेगा? भाई थायराइड ने ऑर्डर मिला पिट्यूटरी से, हार्मोन सिक्रेट होता गया होता गया, लेकिन इसको रोकना पड़ेगा ना कि भाई थायराइड को रोको जाकर के। अब इसको बोलो थायराइड ग्लैंड को कि थायरोक्सिन को और ज्यादा सिक्रेट ना करे, तब ये जो हाइपोथैलेमस है ये ऑर्डर करेगा pituitary gland को, और क्या ऑर्डर करेगा? इनहिबिटिंग हार्मोन रिलीज करेगा, भाई जाकर के रोक दो। इनहिबिटिंग का मतलब रोकना, ठीक है। तो दो तरह के हार्मोन हाइपोथैलेमस सिक्रेट करता है, एक तो रिलीजिंग और एक इनहिबिटिंग। रिलीजिंग में रिलीज करवाता है, ऑर्डर देता है रिलीज करने के लिए, और इनहिबिटिंग में रिलीज कर रही है उसको रोकने के लिए ऑर्डर देता है, ठीक है, समझ गए। अच्छा, हाइपोथैलेमस की बात बस यहां तक ही है, बाकी छोड़ देते हैं। अब चलते हैं pituitary gland के ऊपर। मास्टर ग्लैंड ऑफ बॉडी जिसको कहा जाता है, pituitary gland है उसको क्या कहते हैं? मास्टर ग्लैंड कहते हैं। हमारी बॉडी की मास्टर ग्लैंड है, क्यों है? क्योंकि Endocrine system में जितनी भी ग्लैंड्स है सबको कंट्रोल यही करती है। तो सबसे पहले कहां पे प्रेजेंट होती है, मैंने आपको बताया कि यहां पे ये जो हाइपोथैलेमस है, भाई ये हाइपोथैलेमस है, इसके नीचे की तरफ ये प्रेजेंट होती है पिट्यूटरी। तो हाइपोथैलेमस के नीचे की तरफ ये pituitary gland है वो प्रेजेंट है, ठीक है। ये pituitary gland है वो कहां पे प्रेजेंट है? हाइपोथैलेमस से जुड़ी हुई है, तो ये हाइपोथैलेमस हो गया, इसके नीचे ये कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहां पे देख सकते हैं ये हाइपोथैलेमस है और यहां पे पिट्यूटरी है वो कनेक्टेड है इससे, ठीक है। तो इसके नीचे की तरफ ये प्रेजेंट होती है। पहला जो हार्मोन है ग्रोथ हार्मोन को ये सिक्रेट करती है। ये जो ग्लैंड है pituitary gland कौन से हार्मोन को सिक्रेट करती है? ग्रोथ हार्मोन को, जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? ये जो हार्मोन है प्रोटीन की फॉर्म में होता है। ज्यादातर हार्मोन्स आप देखेंगे कि प्रोटीन की फॉर्म में ही होते हैं, जो कि पिट्यूटरी से सिक्रेट किए जाते हैं, ठीक है।
भाई ऐसा कुछ सीक्रेट किया तो कुछ होगा ना भाई, पानी होगा कि प्रोटीन होगा कि फैट होगा, कुछ तो होगा ना किसी फॉर्म में, तो तो ये प्रोटीन की फॉर्म में होता है। इसका फंक्शन क्या होता है? ये जो हार्मोन है ग्रोथ हार्मोन, इसका फंक्शन होता है हमारी बॉडी में ग्रोथ करना। ज्यादा अगर हमारी बॉडी में सीक्रेट हो जाए तो हमारी बॉडी की ग्रोथ को इतना बढ़ा देता है कि हद से ज्यादा। आपने देखे होंगे ना, कई जो लोग होते हैं बहुत लंबे हो जाते हैं और बहुत पतले से होते हैं, दुबले पतले से होते हैं, ठीक है। और कुछ लोग होते हैं जो बहुत छोटे रह जाते हैं, बोने रह जाते हैं। तो ये दोनों जो चीजें हैं, बहुत लंबा हो जाना और बहुत बोना हो जाना, ये सारा डिपेंड करता है ग्रोथ हार्मोन पे। अगर pituitary gland ने ज्यादा ग्रोथ हार्मोन को सीक्रेट किया एक्सेस अमाउंट में तो बहुत ज्यादा ग्रोथ हो जाएगी। अगर pituitary gland ने बहुत कम हार्मोन को, बहुत कम ग्रोथ हार्मोन को सिक्रेट किया तो जो ग्रोथ है वो कम रह जाएगी, ठीक है। स्क्रीन के ऊपर आपको सारी इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो नजर आ रही होगी। देखिए यहाँ पे पहला मैंने क्या बोला कि इसकी पोजीशन कहाँ पे है, बिलो हाइपोथैलेमस। दूसरा कौन सा हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन, शॉर्ट फॉर्म में जिसको जीएच भी लिख सकते हो। केमिकल नेचर है वो हार्मोन का कैसा है भाई, प्रोटीन की फॉर्म में होता है। फंक्शन है वो इसका क्या है, बॉडी की ग्रोथ करना है। उसके बाद ज़्यादा सिक्रेट हुआ बच्चों के अंदर तो क्या हो जाएगा, बहुत लंबे हो सकते हैं। अगर कम सिक्रेट हुआ तो क्या हो जाएगा, ड्रोफिज्म यानी बोनापन, ठीक है। और स्पेशल पॉइंट क्या है कि इस ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड ऑफ बॉडी भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए और आगे थोड़ा सा अगर हम बढ़ते हैं तो इसके दो हार्मोन्स और आपको यहाँ पे नजर आ रहे होंगे, एक है टी एस एच और दूसरा है एफ एस एच। जो टी एस एच हार्मोन है इसकी फुल फॉर्म क्या है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। और यहाँ पे ये भी प्रोटीन की फॉर्म में ही होता है और इसका जो फंक्शन है देखिए यहाँ पे नजर आ रहा होगा, regulate the secretion of hormone from thyroid. तो पिट्यूटरी का जो दूसरा हार्मोन है वो क्या है, टी एस एच। क्यों सीक्रेट होगा कि भाई थायराइड ग्लैंड से थायरोक्सिन को, थायराइड ग्लैंड से थायरोक्सिन को सीक्रेट करवाना है तो उसके लिए ऑर्डर करना है। तो बेसिकली ये जो हार्मोन है टी एस एच वो pituitary gland है वो सिक्रेट करेगी, जा करके ऑर्डर कर देगा और सिक्रेट करवा देगी। आप देखिए अगर ज़्यादा ऑर्डर करवा दिया, ज़्यादा थायरोक्सिन हो गया तो भी समस्या की बात है, तो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। कम सीक्रेट करवाया तो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो लिमिटेड अमाउंट में होना इसका भी बहुत जरूरी है। इसका जो थर्ड हार्मोन है वो है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। फोलिकल का मतलब समझते हैं, फोलिकल मतलब आप ऐसा समझिए कि बच्चा, भ्रूण, जो छोटा बच्चा होता है, फोइटस, ठीक है ना, फोलिकल। फोलिकल बनता कैसे है, male female, sexual reproduction, male gametes, female gametes, zygote form होगा। अब ये मेल गैमेट्स फीमेल गैमेट्स कौन से होते हैं, मेल गैमेट्स होता है स्पर्म, इतना तो पता होगा यार, पढ़ चुके हो, ठीक है। तो मेल गैमेट्स क्या होते हैं, स्पर्म्स। फीमेल गैमेट्स क्या होते हैं, एग्स, ओवा। तो ओवा और स्पर्म्स इन दोनों को फ्यूज करने के बाद क्या बनता है, जायगोट बनता है। और जायगोट है वो यहाँ पे डेवलप होकर के क्या बन जाता है, फोइटस बन जाता है, जिससे बेबी का जन्म होता है। तो इसको follicle controlling hormone, follicle stimulating hormone FSH हम कह रहे हैं। यानी ये मेल के अंदर तो क्या करेगा, स्पर्म जो प्रोड्यूस हो रहा है उसको कंट्रोल करेगा, ठीक है, स्पर्म को प्रोड्यूस करने का काम ये करेगा। और फीमेल्स के अंदर जो ओवा है, जो एग्स है, उनको प्रोड्यूस करने का काम ये करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर भी आप देख पा रहे होंगे, देखिए ये जो हार्मोन है वो क्या है, एफएसएच, जिसकी फुल फॉर्म है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और केमिकल नेचर इसका भी प्रोटीन है, भाई प्रोटीन की फॉर्म में ये भी रिलीज होता है। काम क्या है, देखो स्टिमुलेट करता है स्पर्मेटोजेनेसिस को मेल के अंदर और ओजेनेसिस को फीमेल्स के अंदर, ये इसका वर्क है। तो तीन हार्मोन बेसिकली हमने पढ़ लिए हैं। पहला हमने क्या पढ़ा था, पहला हमने पढ़ा था ग्रोथ हार्मोन, दूसरा हमने पढ़ा टीएसएच और उसके बाद तीसरा हमने पढ़ा एफएसएच। तीन हार्मोन हम पढ़ चुके हैं। Pituitary gland सीक्रेट करती है तीनों हार्मोन्स को। उसके बाद फोर्थ हार्मोन है ऑक्सीटोसिन। ये जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है इसको ब्रेथ हार्मोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ब्रेथ हार्मोन। ब्रेथ हार्मोन क्यों कहेंगे? क्योंकि जो इसका वर्क है वो क्या है, फीमेल्स के अंदर प्रेगनेंसी के टाइम पे जो यूट्रस की जो वाल्स होती है उनको क्या करता है, ये फोर्स करता है, ठीक है, उनको प्रेशराइज करता है ताकि जो जो चाइल्ड है, जो बेबी है वो बाहर निकल सके, ठीक है ना। तो यूट्रस की जो वाल्स है उनको क्या करता है, प्रेस करता है, प्रेस करने में हेल्प करता है, जिससे जो चाइल्ड है उसका जन्म हो सके इजीली। तो इसीलिए इसको हम क्या कह रहे हैं, ब्रेथ हार्मोन भी इसको कहा जाता है। इसका एक और फंक्शन होता है कि जब बेबी का जन्म होता है उसके बाद देखिए बेबी को जो मदर्स है वो क्या करती हैं, बेसिकली मिल्क फीडिंग करती हैं, दूध पिलाती हैं। डिलीवरी के बाद बेसिकली मिल्क है उसको सिक्रेट करने का काम भी ये करता है। तो इसके अंदर भी आप देख सकते हैं, देखिए पहला यहाँ पे जो हार्मोन है वो क्या है, ऑक्सीटोसिन है। केमिकल इसकी जो फॉर्म है वो भी प्रोटीन है, ये भी प्रोटीन की फॉर्म में ही सिक्रेट होता है। और फंक्शन क्या है, देखिए contraction of uterine muscle during pregnancy and cause release of milk after delivery. और मैंने आपको बताया इसको ब्रथ हार्मोन भी कहा जाता है। तो ये सारी चीजें इसके बारे में भी लिखी हुई हैं। तो pituitary gland के चार हार्मोन हम पढ़ चुके हैं। लास्ट आपका पांचवा हार्मोन है वैसोप्रेसिन। ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। आपने जब नेफ्रॉन को पढ़ा था, याद करिए नेफ्रॉन पढ़ा होगा, थोड़ा थोड़ा याद करिए, नहीं जिसने वीडियो देखा है ऊपर लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप आ, देख लीजिएगा नेफ्रॉन वाला जो वीडियो था हमारा। तो नेफ्रॉन के अंदर मैंने आपको बताया था कि डीसीटी से वाटर का रीएब्जॉर्बेशन होता है, ठीक है। तो वाटर का रीएब्जॉर्बेशन करने के लिए ये जो हार्मोन है वैसोप्रेसिन ये ऑर्डर करता है, ठीक। तो आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको बार बार बाथरूम जाना पड़ता है, ठीक है। डायबिटीज के खासकर जो ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको बार बार बाथरूम जाने की प्रॉब्लम होती है, यानी उनकी बॉडी से आप ऐसा मानो कि जो वाटर है जितना पीते हैं डायरेक्टली बाहर ही आ जाता है, उनकी बॉडी पानी को स्टोर करके रख नहीं सकती। जो सारा वाटर एक्सक्रीटरी सिस्टम में जाता है किडनी के बाद, वो सारा जो वाटर है वो बेसिकली नेफ्रॉन से निकल करके और किडनी से निकल करके बाहर बह जाता है, ठीक है। तो बार बार उनको यहाँ पे टॉयलेट की जो प्रॉब्लम है वो आती है, ठीक। तो ये जो है वो क्या करता है बेसिकली, जो नेसोप्रेसिन है वो वाटर को रीअब्जॉर्बेशन के लिए ऑर्डर करता है किसको, डीसीटी को। अगर ये नहीं होता ना, ये जो हार्मोन है नेसोप्रेसिन, जो डायबिटीज वाले पेशेंट होते हैं जिनमें ये सिक्रेट नहीं होता है, तो उनमें आप देख ही सकते हैं क्या सिचुएशन होती है। बार बार बाथरूम में बेचारे, मतलब ये समझ लो कि आधी जो लाइफ है वो तो बाथरूम में ही निकलती है, ठीक है। तो इसका भी सही तरीके से काम करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, देखिए हार्मोन है वो कौन सा है, वैसोप्रेसिन है, और इसकी भी जो फॉर्म है वो प्रोटीन है। और डीसीटी को बेसिकली क्या कर रहा है, reabsorption of water from DCT of nephron and collecting duct. और इसके कम सिक्रेशन से जो डायबिटीज है वो हो सकती है। इसको एडीएच एंटी डाययूरेटिक हार्मोन भी कहा जाता है। डाययूरेटिक का मतलब यानी टॉयलेट का सिक्रेशन ज्यादा ज्यादा, और एंटी डाययूरेटिक मतलब आप कह सकते हो कि आ, कम से कम उसका सिक्रेशन, यानी उस वाटर को क्या कर रहा है ये वा, वापस से एब्जॉर्ब कर लेता है वहां से, उस डक्ट के अंदर से, नहीं तो सारा पानी बाहर ही बह जाता। तो ये पांच टोटल हार्मोन्स मैंने आपको बताए pituitary gland के लिए। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमने डायग्राम बनाया हुआ है, अगर ऐसा ही डायग्राम आप देखना चाहते हैं, ऐसा बनाना चाहते हैं तो नीचे लिंक है उस डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर के आप भी सीख सकते हैं। बिल्कुल आसान है ऐसा डायग्राम बनाना। लेकिन यहाँ पे देखिए ये मेल का और फीमेल का दोनों में सेपरेट सेपरेट होता है। दोनों में डिफरेंस क्या होता है, बहुत छोटी सी बात है। मेल में होता है टेस्टिस और फीमेल में होता है ओवेरी, बस, और कोई खास डिफरेंस नहीं है। बाकी सेम ऐसे का ऐसे सब सब कुछ। अगर मेल का बनाए अलग और फीमेल का अलग बनाए तो बस इतना ध्यान रखना है कि यहाँ पे देखिए मैंने आधी ओवेरी बनाई हुई है और आधा यहाँ पे क्या बनाया, टेस्टिस बनाया है, ठीक है। तो टेस्टिस है वो केवल मेल में रहेगा, जब अकेला मेल के लिए बनाएंगे तो केवल टेस्टिस बनेगा, और अकेला यहाँ पे फीमेल के बनाए लिए बनाएंगे तो ओवेरी बनेगी, ठीक है। बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी ये पूरा का पूरा सेम है। और I hope कि ये pituitary gland के बारे में जो मैंने आपको बताया, पांचों हार्मोन ये आपको समझ आए होंगे, नोट्स आपको साथ के साथ मिल गए होंगे, इनको राइट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट था pituitary gland. और हाइपोथैलेमस के बारे में मैंने आपको बताया, Endocrine system के बारे में बताया, हार्मोन्स की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है उनके बारे में मैंने आपको बताया। ये सारी चीजें होप करता हूं कि आपको समझ आई होंगी। तो बाकी जो बची हुई ग्लैंड्स है आपकी थायराइड और जितनी सारी ग्लैंड्स हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, ये वीडियो आपको पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, इसे लाइक करिए, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि जितने सारे नोटिफिकेशन हो वो आप तक आते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.